हलो टीचर्स कैसे हैं आप सब मैं C.A. सुमित महता आज की ये वीडियो स्पेशली आप सब की रिक्वेस्ट पर लाया हूँ मैं जानता हूँ कि आप सब अपनी कोचिंग को ग्रो करना चाहते हैं और ये तो आप भी समझते हैं कि कोचिंग को ग्रो करने के लिए आज के टाइम में आउनलाइन पढ़ाना कितना ज़ादा जरूरी है पर कितने टीचर्स ने मुझे और क्लास प्लस टीम को ऐसा बताया है कि उन्हें अपनी आफलाइन क्लासे से टाइम ही नहीं मिल पाता कि वो आउनलाइन पर जरा सा भी फोकस कर पाए As a result उनकी ग्रोथ एक पॉइंट पर आकर रुख जाती है और ना ही स्टूडेंट्स के मामले में और ना ही इनकम के मामले में ग्रो कर पाते हैं तो आज हम डिस्किस करेंगे कि कैसे आप अपनी आफलाइन कोचिंग कंटिनियू रखते हुए भी ग्रो कर सकते हैं एक हाइब्रिड मॉडल में यह हाइब्रिड मॉडल होता क्या है? हाइब्रिड मॉडल का मतलब होता है जिसमें आप दो चीजों के कॉम्बिनेशन को साथ लेकर चलते हैं जैसा कि अगर मैं कोचिंग की बात करूँ तो हाइब्रिड मॉडल का मतलब होगा आफलाइन प्लस आउनलाइन कोचिंग को साथ साथ चलाना अब काफी एजुकेटर्स हाइब्रिड मॉडल को अडॉप नहीं करते ये सोच कर कि इसमें आफलाइन से जादा मेनत लगेगी क्योंकि उन्हें अपनी आफलाइन कोचिंग तो समाल नहीं है साथ ही साथ online courses के लिए या classes के लिए content भी ready करना है उसे फिर record करना है और ready करके release भी करना है और इसके लिए उनके पास time नहीं है आप सही सोच रहे हैं बट इसे करने का एक और optimized तरीका भी है चलिए देखते हैं अब हम आचुके हैं अपने classroom setup में हमने कोशिश की है आपके classroom को replicate करने की तो हम assume करते हैं ऐसे ही benches पर आपके students बैठते होंगे और ऐसे ही किसी whiteboard पर आप पढ़ाते होंगे अब अपने classroom से budget में पढ़ाने के लिए आपको दो चीज़े चाहिए एक camera, दूसरा एक mic तो audio के लिए मैं आपको advice करूँगा कि कोई भी mic जो आपके budget में आता है उससे start कर ले मैं यहाँ पर use करने वाला हूँ बुया का M1 mic जो wire से connect हो जाता है आपके phone से और यह market में available होता है 500 तो 800 रुपीज के बीच में इसको आप अपने shirt में लगा सकते है and then यहाँ पर मैं phone use कर रहा हूँ एक vivo का phone आप कोई भी phone use कर सकते है just ensure कि उसका camera अच्छा हो अब इस phone को मैं tripod पर लगा देता हूँ यह tripod मैंने खरीदा है 300 रुपे का Amazon से अब मेरा पूरा setup ready हो चुका है और यह setup हमने 1000 रुपे से भी कम में किया है अब आप सोच रहे हो setup तो हो गया लेकिन content कहां से लाए तो आप offline class में तो बच्चों को पढ़ाते ही होंगे बस उसी को record कर लीजिए मैं ही समझे, मैं बताता हूँ आप अजियूम कीजिए यहाँ पे कुछ बच्चे बैठे है अब normal class की तरह मैं ये class लेता हूँ जैसे आप offline में लेते होंगे बट उसे मैं साथ-साथ record भी कर लेता हूँ online class के लिए रुकिये रुकिये ये video भी खतम नहीं हुई मैंने आपको एक master tip के बारे में तो बताया ही नहीं लेकिन master tip को देखने से पहले इस video को like कीजिए share कीजिए और master tip देखने के बाद comment करके जरूर बताइएगा कि ये master tip आपको कैसी लगी तो इस video की master tip ये है अगर आपके पास अपनी app है class plus के साथ तो उस app का use करके आप live जा सकते है और तो और student के doubts भी solve कर सकते है और students आपके questions को answer भी कर सकते है बिलकुल offline class की तरह और जो students class में बत्तमीजी करते है आप उन्हें block भी कर सकते है लेकिन live तो आप YouTube पर भी जा सकते है तो इसमें master tip क्या हुई master tip ये है कि जब आप अपने app पर live जाते है तो आप एक course तयार कर पाएंगे जिसमें आप live class लेंगे अब जैसे ही आप live class लेंगे वो एक normal video की तरह store हो जाएगी आपके app पर जिसे आप move कर सकते हैं दूसरे course में तो हो गए ने आपके दो course तयार अब जैसे ही live class में आपकी एक एक chapter खतम होते जाएं आप उसे move करते जाएं दूसरे course में और उसके price और syllabus को update करते रहें अब आप चाहें तो एक ही course में सिर्फ live classes रख सकते हैं और एक course में सिर्फ recorded रख सकते हैं या फिर एक course में live plus recorded दोनों रख सकते हैं और अपने ही साब से एक ऐसा course भी बना सकते हैं जिसमें आप सब तरीके का content डाल दें तो अगर आप ये सोच रहे थे कि आपके पास content नहीं है इसलिए आप hybrid model पर नहीं जा सकते या online नहीं बढ़ा सकते या आप के साथ अपनी growth नहीं कर सकते I hope अब आपको ऐसी कोई problem नहीं आएगी और अगर आप यहीं तक आ ही गए है तो मैं आपको एक और master tip भी देखी देता हूँ आप अपने students के लिए test तो बनाते ही होंगे क्या आप जानते हैं कि आपके test series की कितनी value है आपके student के लिए exams के time किते students practice करने के लिए test series के courses ढूणते हैं तो आप अपने test और practice series का एक course बनाकर launch कीजिए ताकि आपके जित्ते भी students हैं वो आपके content का benefit ले सके और आप से पढ़ने आ सके और क्या आप जानते हैं आप अपने app पर scholarship test भी ले सकते हैं नहीं जानते कोई बात नहीं वो मैं बताऊंगा आपको next video में तब तक आप इन दोनों master tips को try कीजिए और अगर आप और भी ऐसी master tips चाते हैं तो अभी class plus को subscribe कीजिए इस video को like कीजिए, share कीजिए और comment करके हमें बताईए यह और बाकी सब तो first class है ही